हेलो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब बढ़िया होंगे। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो सारे बच्चे के लिए जो कि एग्जाम देने वाले हैं 2024 में, यानी Madhyamik 2024 के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में बात करेंगे एग्जैक्ट वो रोड मैप, यानी एग्जैक्ट वो रास्ता जो रास्ता आपको बोर्ड में 95% दिलवा सकता है, राइट। अब इस रास्ते में आपको क्या-क्या चीज़ फॉलो करना है वो सब कुछ आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर जो मैं बताने वाला हूं उसको अच्छे से आप फॉलो कर लेते हो, देन कहीं पे अभी से आप लिख कर रख लो कि 90% प्लस आना ही आना है आपका बोर्ड में, ठीक है। क्या बात कर रहे हो भैया, तो एक्साइटेड हो आप वीडियो के लिए? बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला चीज जो आपको ध्यान देना है वो चीज है आपका Syllabus, ठीक है। अब Syllabus के अंदर दो चीज आपको अच्छे से फॉलो करना है। पहला चीज देखो, सबसे पहला चीज आपको ये पता होना चाहिए कि आपका जो Syllabus है वो एक्चुअल में है क्या, ठीक है। यानी कि आपका Syllabus है क्या, Syllabus में कौन-कौन सा चैप्टर है, ये आपको पता होना चाहिए। तो पहला चीज हो गया बेस लेवल पे। दूसरा जो थोड़ा सा और डीप लेवल पे जाना है, जो कि मोस्टली स्टूडेंट्स लोग जब एग्जाम आता है ना उस वक्त ये चीज करते हैं, बट हमें क्योंकि हमें 90% प्लस लाना है तो हमें ये चीज स्टार्टिंग से ही करना होगा। और वो चीज क्या है, वो चीज है कि हमें Syllabus का वेटेज पता होना चाहिए, ठीक है ना। Syllabus का वेटेज, इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक सब्जेक्ट के अंदर कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का पूछा जा रहा है, हम लोगों को ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहला चीज हमें क्या करना है, अपने पढ़ाई को स्टार्ट करने से पहले ही Syllabus के बारे में अच्छे से हम लोगों को पहले जानना है। और दो चीज जानना है, पहला कि कौन-कौन सा चैप्टर है जो कि मोस्टली ऐसे ही पता चल जाएगा, दूसरा कि हर एक चैप्टर से, हर एक सब्जेक्ट के हर एक चैप्टर से कितना मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और कैसा बेसिकली एमसीक्यू कितना होगा, फिल इन द ब्लैंक्स कितना होगा, लॉन्ग क्वेश्चन किस चैप्टर से आ रहा है, ये सब कुछ अच्छे से एनालाइज करना पड़ता है, तभी आप 90% वाला जो, अ, लाइन है ना उसको टच कर पाते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आप जानोगे कैसे, इस चीज़ के बारे में मैंने वीडियो बना रखा है ऑलरेडी Madhyamik 2024 के लिए, हर एक सब्जेक्ट का कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उसको चेक कर लेना उस वीडियो को, ठीक है, इस वीडियो को देखने के बाद। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट चीज, 28 मार्च को ConceptEra प्लेटफॉर्म का 3 साल कंप्लीट हो रहा है, राइट। इन 3 सालों में बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस प्लेटफॉर्म से तैयारी की और हम लोगों को बहुत खुशी है कि हम लोग ना जाने कितने हजारों बच्चों का हेल्प कर पाए इस प्लेटफॉर्म से। तो उस दिन यानी 28 तारीख को शाम में 6:30 बजे एक स्पेशल इवेंट करेंगे हम लोग, जिसमें 3 बड़े-बड़े अनाउंसमेंट के साथ मैं आ रहा हूं आप लोगों के सामने। और वो तीनों अनाउंसमेंट Madhyamik के स्टूडेंट्स के लिए और WBBSE board के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है और उनके studies में बहुत हेल्प करने वाला है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ कि उस स्पेसिफिक वीडियो में मैं उन सारे बच्चों को, जो बच्चे उस वीडियो को, उस इवेंट को ज्वाइन कर रहे होंगे 6:30 बजे, उनको एक बहुत ही स्पेशल सरप्राइज गिफ्ट देने वाला हूं। तो आप उस गिफ्ट को मिस मत करना। ओके, बढ़ते हैं आगे वीडियो में। नेक्स्ट जो चीज़ है वो क्या है, वो है हमारा टाइम टेबल। अब जब हमने अच्छे से अपने Syllabus को देख लिया है कि हमारे Syllabus में क्या है, हमारा कौन सा चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, तो जो अगला स्टेप है हम लोगों को वो है टाइम टेबल। अब टाइम टेबल में जो आपको ध्यान देना है वो क्या ध्यान देना है, सबसे पहला चीज़ आपको ये ध्यान देना है कि जो टाइम टेबल आप बना रहे हो वो टाइम टेबल आपका अकॉर्डिंगली होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि जब आपने देखा था, क्या देखा था भाई, कि कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, तो जब आपने वहां पे देखा आपको पता चल गया होगा कि कौन सा सब्जेक्ट कितना ज़्यादा वेटेज रखता है, कौन सा चैप्टर कितना ज़्यादा वेटेज रखता है, राइट। तो इसी तरीके से आपको प्रायोरिटी वाइज क्या करना है, सेट करना है। क्या वाइज सेट करना है भैया, तो प्रायोरिटी के हिसाब से आपको अपना एक शेड्यूल, एक टाइम टेबल सेट करना है। अब ये टाइम टेबल कैसा होगा, देखो ये टाइम टेबल आपका एक तरीके से कह लो एक प्लानर होगा आपका। किस चीज का प्लानर, आपका Syllabus का प्लानर होगा। देखो इसमें करना क्या है, इसमें हम लोगों को एक डेडलाइन सेट करना है हर एक सब्जेक्ट के लिए। ओके, मतलब कि हर एक सब्जेक्ट का, हर एक चैप्टर का डेडलाइन हमें सेट करना है कि इस चैप्टर को मैं स्पेसिफिक मंथ के स्पेसिफिक डेट तक कंप्लीट करूंगा, राइट। ये प्रॉपर प्लानिंग के साथ आप जब पढ़ोगे तो आपके पास क्या है, एक रोड मैप होगा कि हाँ कौन, कब मुझे कौन सा चैप्टर पढ़ना है, कब मुझे कौन सा चैप्टर कंप्लीट कर लेना है। अदरवाइज क्या होगा कि मान लेते हैं कि आप मैथ का, मैथ का आप पहला चैप्टर आप स्टार्ट करते हो, ठीक है, अब चैप्टर में आपको मजा आने लगा है, अब आप क्या करोगे, उस मैथ का पहला चैप्टर में ही आप एक महीना अपना पूरा दे चुके हो। क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में आपके पास कोई प्रेशर तो है नहीं एग्जाम का, तो आप एक मंथ क्या कर रहे हो, मैथ के ही पहले चैप्टर में ही लगे रह गए, बाकी का 25 चैप्टर भी बचा हुआ है। तो अगर हम लोग पहले से अच्छे से प्लानिंग करते हैं, ठीक है, पूरा Syllabus प्लानर अपना तैयार करते हैं कि कौन से मंथ के किस डे तक हम लोगों का कौन सा चैप्टर कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो जब ऐसा करोगे आप तो क्या होगा कि बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने एग्जाम से पहले Syllabus बहुत अच्छे से तैयार कर लोगे, ठीक है। तो एक टाइम टेबल रेडी करना है, जिस टाइम टेबल में आपका क्या करना है, Syllabus प्लानर तैयार करना है। वो Syllabus प्लानर में क्या होगा मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। ये सब चीज़ आपको स्टार्टिंग में लगेगा कि क्या कर रहे हैं, बट यही वो चीज़ है ना जो आपको सेपरेट करेगा। शुरू से अगर प्लानिंग करके अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो मज़ा आएगा पढ़ने में भी, एज वेल एज हमारा मैक्सिमम आउटपुट भी निकल पाएगा। तो ये तो हो गया दो चीज़। अब बढ़ते हैं हम लोग तीसरे चीज़ की तरफ। तीसरा चीज़ हमारा क्या है, तीसरा चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, निगलेक्ट कर देते हैं और एट the end जो है वो मुझे मैसेज करते हैं कि भैया नोट्स दे दीजिए, नोट्स दे दीजिए, नोट्स दे दीजिए, बस नोट्स दे दीजिएगा तो हम टॉप कर जाएंगे। बट देखो नोट्स भी दे दूंगा तब भी टॉप नहीं कर पाओगे, ये बात आप कहीं पे लिख लो, क्योंकि अगर आप शुरू से वैसा पढ़ाई वाला आपका माहौल या फिर मौसम बना हुआ नहीं है आपके दिमाग में, तो एट the end notes भी मिल जाएगा तो वो भी बस आपके फ़ोन में रखा रह जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको मार्क्स लाना है, कहीं पे लिख लो अच्छे से, अगर आपको मार्क्स लाना है 85 परसेंट, नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट, तो अगर इस चीज़ को आप छोड़ देते हो, अगर ये नोट्स को आप नहीं बनाते हो, लिख लो कहीं पे, आप नहीं ला पाओगे अच्छा मार्क्स। क्यों? क्योंकि एग्जाम से पहले रिवीजन करने के लिए वो जो सॉलिड कंटेंट होना चाहिए, वो ऐसा सॉलिड कंटेंट जिसको देख ले तो हमारा पूरा चैप्टर, पूरा Syllabus रिवाइज हो जाए, वो चीज़ है हमारा नोट्स, ठीक है। पूरा मोटा मोटा बुक लेकर उस दिन बैठोगे नहीं आप, तो आपको क्या करना रहेगा, नोट्स बनाना रहेगा स्टार्टिंग से ही। ओके, कैसे नोट्स बनाते हैं इसका भी वीडियो मैं डाल चुका हूँ ऑलरेडी चैनल पे, आप या तो सर्च कर लेना how to make notes by Saqlain Bhaiya या बाई ConceptEra, अदरवाइज मैं कोशिश करूंगा इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूं ताकि आपको पता चले कि नोट्स कैसे आपको बनाना है। ओके, तो नोट्स जो आप बना रहे हो, नोट्स के अंदर क्या होना चाहिए, देखो सबसे पहला चीज ना, नोट्स के अंदर आपका टू the point बात होना चाहिए। क्या होना चाहिए भैया? To the point. अब टू द पॉइंट का मतलब क्या हुआ इसको समझते हैं हम लोग। जो बुक में लिखा हुआ है पूरा उतार के छाप नहीं देना है, ठीक है। डेफिनेशंस वगैरह हो सकता है सेम हो, बट जो चीज आपको अपने से समझ में आ रहा है नोट्स में आपको वो चीज लिखना है, अपने लैंग्वेज में अपने तरीके से लिखना है, ठीक है ना। तो क्या होगा कि बहुत ही ईजिली आप रिवाइज कर पाओगे सारे चीजों को, ठीक है। ओके, तो ये हो गया नोट्स। नोट्स बनाना बिल्कुल भी मत इग्नोर करना, जो भी पढ़ रहे हो, जहां भी पढ़ रहे हो, स्कूल हो, कोचिंग हो, ट्यूशन हो, हर जगह जहां भी आप पढ़ रहे हो वहां से नोट्स आप जरूर अपना तैयार करें। अदरवाइज ConceptEra के जो भी कोर्सेस आपका है Madhyamik 2024 के लिए, उन सारे कोर्सेज के अंदर नोट्स आपका अवेलेबल है, तो आपका बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा वहां पे नोट्स के लिए, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका क्या चीज़ है, नेक्स्ट है प्रीवियस ईयर पेपर्स, ठीक है। तो हमने अभी धीरे धीरे तीन पॉइंट कंप्लीट किया है, ये सारा मैं रोड मैप आपको बता रहा हूँ। ये रास्ते पे अगर आप चल के जाओगे 90% प्लस आप लिख लो कहीं से, अगर अभी से आप इस रास्ते पे चलते हो तो, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर के बारे में बात करते हैं। ये प्रीवियस ईयर पेपर मैंने अभी क्यों लिख रखा है भैया? भैया प्रीवियस ईयर पेपर तो एट द एंड ना, जब सिलेक्शन खत्म हो जाएगा उसके बाद ना प्रैक्टिस करेंगे, या सिलेक्शन से एक दो दिन पहले नहीं। प्रीवियस ईयर पेपर आपको प्रैक्टिस नहीं करना है, प्रीवियस ईयर पेपर आपको क्या करना है, जस्ट देखना है। क्या करना है अभी? प्रीवियस ईयर पेपर देखना है। अब मान लेते हैं कि हम लोग मैथ में, ठीक है, मैथ का ही एग्जांपल लेके चलता हूँ। मान लेते हैं मैथ में हम लोग अपना चैप्टर नंबर वन पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? चैप्टर वन पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो अब जब हम लोग चैप्टर वन पढ़ रहे हैं, एक बार चैप्टर वन आपने अच्छे से पढ़ लिया, पढ़ने के बाद में आपको क्या करना है, पीवाईक्यू उठाना है, previous year paper. Previous year paper उठाने के बाद आपको देखना है कि आपका उस स्पेसिफिक चैप्टर से हर साल कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था। 2017 में उस चैप्टर से कितना क्वेश्चन आया था, 2018 में उस चैप्टर से कितना क्वेश्चन आया था, 2019 में उस चैप्टर से कितना क्वेश्चन आया था, और उन सारे को वहां से उठा उठाकर आपको लिखना है। और लिखने के बाद उस हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है, और जब उस सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाए उसका, तब आपको नेक्स्ट चैप्टर में बढ़ना है। समझ रहे हो? इस लेवल का अगर आप तैयारी करोगे ना तो मतलब आना ही आना है भाई, कहाँ जाएगा मार्क्स, ठीक है। अब जो हमारा ConceptEra में अगर आप कोर्स को ऑलरेडी ज्वाइन करके रखे हो तो उसके अंदर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का जो पीडीएफ मिलता है, उसी के अंदर आपका ऊपर में हेडिंग दिया हुआ रहेगा 2017, उसके नीचे उस स्पेसिफिक चैप्टर से जितना क्वेश्चन आया है वो सारा आपका दिया हुआ रहेगा, ठीक है।
उसके बाद 2018 इस तरीके से रहेगा। तो आप जब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाला पीडीएफ ओपन करोगे कोर्स के अंदर तो आप इसको जरूर अच्छे से सॉल्व करना, ठीक है ना। बढ़िया, तो ये हो गया प्रीवियस ईयर वाला सेक्शन। चार पॉइंट बात कर लिया हमने, बिल्कुल भैया पांचवें पे बढ़ते हैं। पांचवा पॉइंट जो है ना हम लोगों का, ये पॉइंट मतलब सब चीज करके हम लोग हर एक चीज को दिमाग में ढुका रहे हैं, मतलब दिमाग में डाल रहे हैं, ठीक है। लेकिन दिमाग बेचारा कितना चीज एक साथ अपने पास रखेगा, है ना, भूल जाएगा, इधर उधर हो जाएगा, दिमाग के बाहर निकल जाएगा, क्योंकि दिमाग में और भी तो सामान हम लोग डाल रहे हैं। तो अब क्वेश्चन ये है कि जो भी चीज़ हम लोग अपने दिमाग में डाल चुके हैं उसको रिटेन कैसे रखें भैया। मतलब हमने तो चैप्टर वन पढ़ा मैथ का, ठीक है ना, आज चैप्टर वन के पीछे पढ़ चुके हैं हम लोग, तो चैप्टर वन हमने तो पढ़ लिया मैथ का, बट एक महीने बाद जब वापस से खोल रहा हूं तो मुझे कुछ भी याद नहीं है उस चैप्टर का, अब क्या करूं मैं। तो वहां पे आपका ये चीज काम आएगा और वो चीज है रिवीजन। एक प्रॉपर शेड्यूल Daily Routine आपको बनाना है जिसमें सेल्फ स्टडी का एक सेशन रखना है और उस सेल्फ स्टडी के सेशन में आपको वीक में एक से दो दिन रिवीजन का टाइम रखना है। Daily Routine कैसे बनाते हैं वो भी मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, इसी सीरीज का वीडियो होगा, एक दो वीडियो पहले शायद Daily Routine वाला ही वीडियो था, आप उसको देखें, देखकर अपना Daily Routine अच्छे से तैयार करें, ठीक है, ओके। तो रिवीजन आपको करना है और रिवीजन आप कैसे करोगे, रिवीजन आप करोगे अपने नोट्स से, ठीक है ना। किससे रिवाइज करेंगे भैया, रिवाइज करोगे आप अपने नोट्स से रिवाइज करोगे, ठीक है। ये चीज अच्छे से ध्यान रखना, आप आप नोट्स से रिवाइज करोगे। दूसरा चीज, दूसरा चीज क्या है यहाँ पे, दूसरा चीज ये है यहाँ पे कि जो आपका पीवाईक्यूज का जो सॉल्व आपने किया है, है ना, रिवीजन के वक्त जो पीवाईक्यूज आपने सॉल्व किया था, एक बार उसको अच्छे से देख लेंगे हम लोग। इससे क्या अंदाजा लग जाएगा कि इस स्पेसिफिक चैप्टर में कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कैसे पता लगता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पता लगता है कि लास्ट ईयर कौन सा क्वेश्चन आया था, उसके लास्ट ईयर कौन सा क्वेश्चन आया था, उसके लास्ट ईयर कौन सा क्वेश्चन आया था। जब पाँच छः साल का हम लोग चेक करेंगे तो हमें पता चलेगा कि वहां पे कुछ कॉमन टॉपिक्स है। अब क्या हो रहा है कि वो टॉपिक से क्वेश्चन बार बार आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि वो टॉपिक हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बात खत्म हो गया। तो उस टॉपिक को किसी भी हाल में मिस नहीं करेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये वो कंप्लीट रोड मैप था, ठीक है ना, ये वो कंप्लीट रोड मैप था जिसको अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो तो आप कहीं पे अभी से ऐसे लिख लो कि भैया ने बोला था लिखने के लिए कि अगर ये रोड मैप अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो हमारा मार्क्स आना ही आना है, कहीं नहीं जाएगा। कौन लेकर जाएगा मार्क्स जब इतना तैयारी कर चुके हैं हम लोग तो, ठीक है, बढ़िया। तो एक बार समराइज कर लेते हैं फटाफट से एकदम, हाँ, धड़ धड़ करके पूरा समराइज कर लेते हैं। तो सबसे पहला चीज हमें क्या करना है, सबसे पहला चीज हमें Syllabus को अच्छे से जानना है। Syllabus के बारे में वीडियो मैं बना रखा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। दूसरा चीज हम लोगों ने बात किया था, टाइम टेबल बनाना है आपको अच्छे से, और उस टाइम टेबल के अंदर आपको क्या करना है, Syllabus प्लानर तैयार करना है, किस दिन कौन सा चैप्टर को कब तक कंप्लीट कर लेंगे वो अच्छे से लिखा होना चाहिए। नेक्स्ट चीज आपका है नोट्स। नोट्स को अच्छे से आपको बनाना है, तैयार करना है, क्योंकि उसी से आप रिवाइज करोगे।
उसके बाद है आपका previous year paper. Previous year paper का क्या करना है, हम लोगों को हर एक ईयर से उस स्पेसिफिक चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन आया था पूरा छांट लेना है और उसके बाद उसको सॉल्व करना है। जब तक वो सॉल्व ना कर ले नेक्स्ट चैप्टर में मूव नहीं करेंगे हम लोग, ठीक है। और लास्ट आपका था रिवीजन करना, यानी ये जितना कुछ भी कर रहे हैं उन सबको अगर रिवाइज नहीं करेंगे तो दिमाग से क्या होगा, बाहर निकल जाएगा। ओके, तो ये था वो कंप्लीट रोड मैप जिसको फॉलो करके आप बहुत तगड़ा मार्क्स स्कोर कर सकते हो एग्जाम में। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे ही वीडियो और आता रहेगा अभी Madhyamik के ऊपर। और ये वीडियो शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ ताकि नए जो क्लास टेन के जितने स्टूडेंट्स हैं Madhyamik 2024 के लिए जो तैयारी कर रहे हैं वो सारे लोग इस चैनल से जुड़ पाएँ और उन सबका भी हेल्प हो पाए उनकी स्टडी में। इसी के साथ मिलते हैं आपसे <laughs> नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। Thank you.